Hello friends, welcome to our channel vanyaeducationtutorial. आज हमारा हिस्ट्री का सेकंड लेसन स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले मैं इसका फर्स्ट लेसन सिंधु घाटी सभ्यता उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर आपने वो नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे विजिट करके आप उन्हें देख सकते हो और और भी प्रीवियस एग्ज़ाम जो HPSSC के एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो वहाँ पे अपलोड किए हैं। So friends, let's start the video. तो यहाँ पे आपके सामने वैदिक काल की एक पिक्चर है। वैदिक काल को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया गया है। क्लियर? फर्स्ट वन कौन सा आता है? ऋग्वैदिक काल, और दूसरा आता है उत्तर वैदिक काल। क्लियर? अगर आपके सामने वैदिक काल की टाइमिंग पूछी जाए तो आप क्या बताओगे? बताओगे 1500 से 600 ईसा पूर्व तक। जो 1500 से 600 ईसा पूर्व तक की समयकाल होता है उसे वैदिक काल कहा गया है। अब देखिए आपने लर्न कैसे करना है ऋग्वैदिक काल की टाइमिंग। इसमें आपने 1500 पहले लिख देना है और उत्तर वैदिक में बाद में आप क्या लिख दोगे? 600। आफ्टर that क्या होगा? 1500 के बाद आप वन थाउजेंड, वन थाउजेंड बाद में लगा दिया और उत्तर वैदिक में 600 से पहले एक बार 1000 लगा दोगे। क्लियर? तो यहाँ पे नेक्स्ट है, वैदिक सभ्यता का विकास किस अर्थव्यवस्था के आधार पर हुआ? तो फ्रेंड्स, वैदिक सभ्यता का विकास जो है ये ग्रामीण अर्थव्यवस्था के आधार पर हुआ। क्लियर? मैक्स मूलर का मत सर्वमान्य है क्योंकि देखिए अलग-अलग, अ, लोगों ने इस पे, यानी कि विद्वान जितने भी हैं उनके एक मत विचार नहीं है। तो मैक्स मूलर का मत सर्वमान्य माना गया है। इनके अनुसार आर्य मध्य एशिया से आए और उन्होंने खैबर दर्रे के जरिए भारत में प्रवेश किया। होपफुली अंडरस्टैंड हो गया। नेक्स्ट है, ईरान की धार्मिक पुस्तक कौन सी है? तो फ्रेंड्स, ईरान की धार्मिक पुस्तक कौन सी है? ज़ेंद अवेस्ता है, जिसके अनुसार यह संकेत है कि आर्य ईरान के रास्ते भारत आए। ऋग्वेद में कितनी नदियों का वर्णन किया गया है? तो फ्रेंड्स, ऋग्वेद में पंजाब की सात नदियां सिंधु, सरस्वती, सतलुज, ब्यास, रावी, झेलम तथा चिनाब का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट वन, ऋग्वेद में उत्तर भारत की कुल कितनी नदियों का उल्लेख किया गया है? तो फ्रेंड्स, ऋग्वेद में उत्तर भारत की कुल बयालीस नदियों का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट वन, तो ये है ऋग्वैदिक कालीन नदियों के नाम कौन से हैं। तो यहाँ पे एक तरफ प्राचीन और दूसरी तरफ आधुनिक नाम दिए गए हैं। क्लियर? कुंभा कुर्रम है इसका पुराना, सॉरी क्रम्भू का कुर्रम है पुराना नाम, कुंभा का काबुल, वितस्ता का झेलम, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैं बोल रही हूँ उसको अच्छे से सुनना, असिकिनी चिनाब, परुष्णी रावी, शतुद्री सतलुज, विपाशा ब्यास, सदानीरा गंडक का पुराना नाम, द्विश्वती घग्गर, गोमती गोमल, सुवास्तु स्वात, सिंधु सिंध, सरस्वती घग्गर, सुषोमा सोहन, मरु वृद्धा मरु वर्मन। क्लियर? तो ये इनके इंपॉर्टेंट जो परुषणी, शतुद्री, विपाशा, सदानीरा, गोमती, आप यमुना का नाम भी याद रखिए, है ना। बाकी तो यहाँ पे दी है यमुना का प्राचीन नाम जो है कालिंदी, वो भी एग्जाम में बहुत बार रिपीट होता है फ्रेंड्स। तो ये रहे प्राचीन और आधुनिक नाम। क्लियर? नेक्स्ट वन, वैदिक संस्कृति मूलतः किस प्रकार की थी? तो फ्रेंड्स, वैदिक संस्कृति मूलतः ग्रामीण थी और आर्यों का आरंभिक जीवन तो जो था वो किस पे निर्भर करता था? आर्य जो था प्रारंभिक जीवन मुख्यतः उनका पशुचारण ही था। क्लियर? और कृषि उनका गौण व्यवसाय था। ऋग्वैदिक काल में गृह की सबसे छोटी इकाई कौन थी? तो कुटुंब यानी कि गृह ही अपने आप में एक छोटी इकाई थी ऋग्वैदिक काल में अगर पूछा जाए, क्योंकि अनेक परिवारों को मिलाकर ग्राम बनता था, है ना। ग्राम का प्रधान ग्रामीणी कहलाता था, ग्राम मिलाकर विष बनता था, फिर विषपति बनता था। तो कुटुंब जो थी वो सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई थी। ऋग्वैदिक काल में हिमालय की चोटी को क्या कहा गया है? तो फ्रेंड्स, ऋग्वैदिक काल में हिमालय की चोटी को कहा गया है मूजवंत। इस काल में किन महिलाओं का उल्लेख किया गया है? तो इस काल में जो है अपरा, घोषा, विश्वतारा, गार्गी जैसी विदुषी महिलाओं का वर्णन ये आपका किस काल में किया गया है? ऋग्वैदिक काल में ही किया गया है। ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में किसका वर्णन है? तो ऋग्वेद में चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का वर्णन किया गया है। क्लियर? अब ये जो है ये विभाजन जन्म मूलक न होकर कर्म मूलक पर आधारित था। नेक्स्ट वन, नवे मंडल में किस चीज़ की चर्चा की गई है? तो सोम की चर्चा नवे मंडल में की गई है। ऋग्वेद में यव तथा धान्य की चर्चा, यव को जौ कहा जाता है, क्लियर, इसकी चर्चा की गई है। इस काल में किस सिक्के का उल्लेख मिलता है? तो फ्रेंड्स, ऋग्वेदिक काल में निष्क नामक सिक्के के प्रयोग का पता चलता है। क्लियर? नेक्स्ट वन, ऋग्वेद में उल्लिखित समुद्र शब्द मुख्यतः किसका वाचक है? तो समुद्र शब्द जो है फ्रेंड्स ये है जलराशि का वाचक। क्लियर? व्यापारियों को अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो व्यापारियों को पणी कहा जाता था। नेक्स्ट वन, ऋग्वेद में सर्वाधिक पवित्र नदी के रूप में वर्णन हुआ है तो सरस्वती या फिर इसे नदी तमा भी कहा गया है। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो यह लिया गया है मुंडकोपनिषद से। नेक्स्ट वन इज आर्यों की, अच्छा सेकंड क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र का उल्लेख अस्तोमा सदगमय में किया गया है और इसका वर्णन कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आर्यों की सर्वाधिक प्राचीन संस्था कौन थी? तो फ्रेंड्स ये थी विदथ। और ऋग्वेद का सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन था? तो वो थे इंद्र, जिन्हें पुरंदर भी कहा गया है। ओके, नेक्स्ट वन, ऋग्वैदिक देवी देवता एक दृष्टि से क्लियर, मतलब किस देवता का संबंध किससे है मैं आपको बताऊंगी। वरुण का संबंध जो है ये आता है ऋतुओं का संरक्षक, ऋतस्य गोपा, आप इसी को ही लर्न कीजिएगा। इंद्र, इंद्र को आंधी और तूफान का देवता कहा जाता है, बिजली वर्षा है ना, युद्धों का देवता भी नहीं कहा जाता है। नेक्स्ट वन आते हैं विष्णु, संसार का संरक्षक इन्हें कहा जाता है। मरुत आंधी के देवता कहा जाता है। उषो, उषा सूर्योदय और पूर्व की अवस्था का द्योतक। अदिति आर्यों की सार्वभौम भावना की देवी। सोम वन वनस्पतियों औषधियों के अधिपति। एक इसमें और ऐड कर लेना, सूर्य जिन्हें कहा जाता है जीवन देने वाला देवता या फिर भुवन चक्षु। अब हम कर रहे हैं इसका सेकंड पार्ट। इससे पहले हमने ऋग्वैदिक काल पढ़ा, तो ऋग्वैदिक काल का क्वेश्चंस आपने कर लिए, तो अब आ गया उत्तर वैदिक काल, जिसकी टाइमिंग मैंने आपको पहले भी बता दी है। एक हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक के काल को कहा जाता है। और ऋग्वेद के अतिरिक्त, ठीक है, ऋग्वेद का इसमें कोई भी लेना देना नहीं है, कोई उसका वर्णन नहीं है। ऋग्वेद के अतिरिक्त अन्य जो तीन वेद आते हैं, यानी कि यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, उनका वर्णन आपको कहाँ पे मिलेगा? तो फ्रेंड्स उनका वर्णन मिलता है हमें उत्तर वैदिक काल में। अब हम उत्तर वैदिक काल को पढ़ेंगे। क्लियर? नेक्स्ट वन इज पशुपालन की जगह कृषि को अधिक महत्व दिया जाने लगा, है ना। इस काल में जो उत्तर वैदिक काल था इसमें कृषि को अधिक महत्व दिए जाने लगा। इस काल में स्त्रियों की स्थिति में गिरावट आ गई, जबकि जो हमारा ऋग्वैदिक समय था उसमें स्त्रियों को समाज में उचित स्थान प्राप्त था, मतलब जो भी यज्ञ होते थे उनमें वो भाग लेती थी। क्लियर? किस उपनिषद में पहली बार मनुष्य के जीवन को चार भागों में विभाजित किया गया है? तो फ्रेंड्स छांदोग्य उपनिषद में चार भाग बताए हैं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये आश्रमों में विभाजित किया है। नेक्स्ट वन इज किस ब्राह्मण में कृषि की चारों क्रियाओं जुताई, बुआई, कटाई तथा मढ़ाई का उल्लेख किया गया है? तो ये किया गया है फ्रेंड्स शतपथ ब्राह्मण में। नेक्स्ट वन, उत्तर वैदिक काल के सबसे अधिक प्रसिद्ध जनपद कौन थे? तो कुरु और पांचाल जो हैं ये उत्तर वैदिक काल के सबसे अधिक, सबसे प्रसिद्ध जनपद थे। क्लियर? नेक्स्ट वन है कितने प्रकार के यज्ञ किए जाते थे? तो उत्तर वैदिक काल में बताए गए चार यज्ञ कौन कौन से हैं? राजसूय यज्ञ जो राज्याभिषेक के अवसर पर राजा के द्वारा किया जाता था। नेक्स्ट वन वाजपेय यज्ञ, राजा अपने शौर्य और शक्ति के प्रदर्शन के लिए करता था। अश्वमेध यज्ञ साम्राज्य विस्तार तथा पड़ोसी शासकों को चुनौती देने के लिए अश्वमेध यज्ञ किया जाता था। और अग्निष्टोम, यह यज्ञ जो है पशु बलि की प्रणाली को इस में मूल माना जाता था। क्लियर? तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में है, कितने प्रकार के यज्ञ किए जाते थे या कौन सा यज्ञ जो है किससे रिलेटेड था। तो आप इस तरीके से भी इसको अपने माइंड में सेट कर लीजिए। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वन है, इस काल में इंद्र के स्थान पर प्रजापति सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता हो गए थे। और विष्णु को जो है फ्रेंड्स मनुष्य जाति के दुखों का अंत करने वाला माना गया था उत्तर वैदिक काल में। और उत्तर वैदिक काल में शूद्रों के देवता के रूप में कौन प्रचलित थे? तो पूषण जो थे ये उत्तर वैदिक काल में शूद्रों के देवता के रूप में प्रचलित थे। नेक्स्ट वन पंच महायज्ञ। तो पंच महायज्ञ भी उत्तर काल में वर्णन है, उत्तर वैदिक काल में। सबसे पहला है ब्रह्म यज्ञ, जिसमें क्या होता था? पठन पाठन या प्राचीन ऋषि के प्रति कृतज्ञता दिखाई जाती थी। देव यज्ञ, ये हवन द्वारा देवी देवताओं की पूजा अर्चना के द्वारा संपन्न किया जाता था। पितृयज्ञ, पितरों को तर्पण जल या भोजन के द्वारा करना। नेक्स्ट वन था मनुष्य यज्ञ, अतिथि सत्कार के द्वारा, है ना, जो भी गेस्ट आते हैं उनका आदर करना। भूत यज्ञ, ये चींटियों और आदियों को भोजन देने के द्वारा। तो ये पांच प्रकार के यज्ञ थे, ब्रह्म, देव, पितृ, मनुष्य और भूत यज्ञ। इनका वर्णन दिया गया है उत्तर वैदिक काल में। सो फ्रेंड्स, जितने भी इस वीडियो में मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। Hope you all enjoy this material and enjoy the session. So if you like the video, do like, share and subscribe my channel in your friends. So thank you so much. Keep supporting us, stay with us. Thank you so much. Stay happy, stay blessed.